Welcome to back my YouTube channel DK life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम लोग 12th क्लास का history का बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं, जो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे फ्रेंड, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले। तो चलिए आज हम लोग देख सकते हैं 12th क्लास का बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं। तो चलिए पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे जो बड़ा नगर कौन सा कौन था? तो हड़प्पा सभ्यता में सबसे बड़ा नगर था वह मोहनजोदड़ो था। कौन था? मोहनजोदड़ो। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो देख सकते हैं हड़प्पा सभ्यता के सबसे बड़ा नगर था, देख सकते हैं हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो यह था, देख सकते हैं अशोक था। कौन था? अशोक था। नेक्स्ट, हीनयान और महायान, देख सकते हैं हीनयान और महायान संप्रदाय किस धर्म से संबंधित हैं? तो तीन का जो आंसर हो जाएगा वह वह हो जाएगा, यानी यह बौद्ध धर्म से था। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखेंगे। देख सकते हैं चौथा नंबर जो प्रश्न है, चौथा नंबर प्रश्न है कि अकबर निम्नलिखित में से किस पर अधिकार नहीं कर सका? तो अकबर है फ्रेंड जो निम्न में से किस पर अधिकार नहीं कर सका, तो इसका आंसर में हो जाएगा वह हो जाएगा अ, यानी मेवाड़ पर। नेक्स्ट, अर्थशास्त्र एवं इंडिका से किस राजवंश के विषय की जानकारी मिलती है? तो अर्थशास्त्र एवं इंडिका से देख सकते हैं किस राजवंश की जानकारी मिलती है, तो इसका आंसर में हो जाएगा, देख सकते हैं मौर्य वंश की। किस वंश की? मौर्य वंश की। चलिए सात नंबर प्रश्न देखेंगे कि स्तूप का संबंध किस धर्म से है? तो सात का जो आंसर हो जाएगा वह वह हो जाएगा बौद्ध धर्म से। स्तूप का संबंध है वह बौद्ध धर्म से है। नेक्स्ट नंबर जो प्रश्न देख सकते हैं कि एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्र राजवंश ने किया था? तो आठ का आंसर वह हो जाएगा, यानी पल्लव राजवंश ने एलोरा का जो मंदिर था का निर्माण देख सकते हैं पल्लव राजवंश ने किया था। चलिए नौ नंबर प्रश्न देखते हैं कि बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है? तो बाबर की आत्मकथा का नाम बाबरनामा है। क्या है? बाबरनामा है। चलिए दस नंबर प्रश्न देखें कि आईने अकबरी नामक आईने अकबरी नामक प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो दस का जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा अबुल फजल ने। तो चलिए वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे फ्रेंड, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले। तो चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न है कि पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ? तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था वह 1526 में हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखेंगे कि विजयनगर का महानतम शासक कौन था? तो विजयनगर का जो महानतम शासक था वह कृष्णदेव राय था। कौन था? कृष्णदेव राय था। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न है कि वास्को डी गामा भारत कब पहुंचा था? तो वास्को डी गामा भारत पहुंचा था सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को भारत पहुंचा था। नेक्स्ट, गोरपुरम का संबंध है, तो देख सकते हैं गोरपुरम का संबंध किससे है? तो यह मंदिरों से संबंध है। नेक्स्ट, आईने अकबरी को कितने भागों में विभक्त है? तो आईने अकबरी को पांच भागों में विभक्त है। कितना? पांच भागों में। तो चलिए वीडियो में बने रहे फ्रेंड। तो चलिए सोलह नंबर प्रश्न देखेंगे। देख सकते हैं कि औरंगजेब ने अपने जीवन की अंतिम भाग बिताया था। तो औरंगजेब ने जीवन के अपने अंतिम भाग बिताया था कहाँ? दक्षिणी भारत में। कहाँ? दक्षिण भारत में। नेक्स्ट, शेख मुनीन चिश्ती का दरगाह स्थित है। तो देख सकते हैं शेख मुनीन चिश्ती का दरगाह स्थित है, सत्रह के आंसर हो जाएगा स, यानी अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में रेलवे की शुरुआत हुई थी फ्रेंड वह अठारह सौ तिरपन में लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में शुरू हुआ था। तो चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न देखेंगे, तो वीडियो में बने रहें। देख सकते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। चलिए बीस नंबर प्रश्न देखेंगे। देख सकते हैं बीस नंबर प्रश्न में कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था वह उन्नीस सौ बाईस में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बाईस में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखेंगे कि निम्नलिखित में से किसका प्रकाशन अबुल कलाम आज़ाद ने किया था? तो किसका प्रकाशन किया था? तो यंग इंडिया का जो प्रकाशन किया था वह अबुल कलाम आज़ाद ने किया था। चलिए देख सकते हैं बाईस नंबर प्रश्न है। बाईस नंबर प्रश्न है कि सिंधु सिद्धू एवं काहू किस आंदोलन के नेतृत्व किया था? तो बाईस का जो आंसर हो जाएगा वह ब हो जाएगा, यानी देख सकते हैं संथाल विद्रोह का आंदोलन का सिद्धू एवं काहू ने किया था। नेक्स्ट, भारत में अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? देख सकते हैं तेईस नंबर प्रश्न है कि भारत में अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो यह सर्वप्रथम बंगाल में लागू किया गया था। कहाँ? बंगाल में। चलिए देख सकते हैं चौबीस नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो चौबीस का आंसर वह हो जाएगा, यानी लॉर्ड माउंट बेटन था, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा? तो देख सकते हैं भारतीय संविधान के निर्माण में लगा था, देख सकते हैं पच्चीस का जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा अ, यानी दो वर्ष दो वर्ष ग्यारह माह और ग्यारह दिन। तो चलिए वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे फ्रेंड, और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही फ्रेंड, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।